दो वाइट मेडिकल कॉलेच में सिलंडर फट जाने से एक करमचारी युवक की मौके पर ही मौत हो गई जिसकी सूचना कॉलेच प्रबंदक की और से पुलिस को दी गई जिसके लिए जिलाप पुलिस प्रशाशन की और से एसीपी शुबम अगरवाल के निर्टर्थों में घटना स्टर पर पहुँचे और सारी स्थिती को जांच के पश्चात उन्होंने कहा कि बिती रात करमचारी युवक की और से सिलंडर बदला जा रहा था कि सिलंडर फटके आजिससे युवक की मौके पर ही मौत हो गई इतना ही नहीं सिलंडर फटने से इमारत की खिड़किया और शीशे भी टूट गए और परबंदक की आरसे अफरा थवरी में इस बिल्दिंग में दाखिल मेरीजों को दूसरी बिल्दिंग में शिफ्ट किया गया ताकि मैं सुरक्षित रहे पुलिस की आरसे मामला दर्च कर चांच शुरू कर दी गई है उनने आके आग डीजी की रूँ शांत कराता है इस ते अलाबा बाकी बोलों सिच्वेशन पीस्कुल है ते बाइट मेंडिकल कॉलेज ने इस पूरे इंसिरेंट दुर्वान एक कैजॉल्टी भी हुए है ते बाकी जड़ी हैगी अपनी सारी पुलिस्टी में इसे और दूसरी तरफ यह पूरी जान करी रही कि इस परकार्ट जबकी फास्ट्वे के अनिल खुराना ने ऐसे चो ममून बलजीत कोर्स से टेलीफून पर बात की तो उन्होंने बताया कुछ ऐसा जो श्लेंडर फटा उसके बारे में आपके बार्स क्या जान का रही है हमें रात साधे रस पोने गया वाजे एक फोन आया है हमारे कॉलोज में वो श्लेंडर फट गया है जी हम उदर मॉके पहुंचे तो जब देखा तो एक बीस बाइस साल के लड़के की डैथ होगी लड अच्छे नड़केगी जी हां फिर उसकी माता को बलाया उदर के माता दी स्टेट्मेंट पे एक सो चाहतर दी कारवाई कर दी है जो आगे वो बोलेंगे फिर उसके मताबका अगली कारवाई इंड़ी अमल्स लियां दिजाए तो आपको क्या लगता है कि ये किसकी कैसे हुई वो और कोई उदर है नहीं था जिए लड़का था अच्छा जी और इसके इलावाई कर रहे हैं कि कैसे हुआ है कर तक शुराज बताने में आपको आपको बास एक दो दिन में तरे ठीक है मड़म थैंक्यू प्राम सेज को फॉलो कीजिए और फास्ट वे न्यूस पठान को तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले